Ankita Bhandari हत्याकांड मामला uttarakhand में एक बार फिर तूल पकड़ता दिखाई दे रहा है। एक के बाद एक जन आंदोलन में जहां पहाड़ की बेटी को न्याय दिलाने की कोशिश की जा रही है, तो वहीं अंकिता के परिजन भी बेटी को न्याय दिलाने के लिए दर दर भटक रहे हैं। इसी कड़ी में बुधवार को Ankita bhandari के परिजनों ने एक बार फिर बेटी को न्याय दिलाने के लिए कोटद्वार में न्याय यात्रा निकाली। इस यात्रा में उन्हें Congress का भरपूर साथ मिला। Congress कार्यकर्ताओं ने कोटद्वार कोर्ट परिसर के बाहर जमकर प्रदेश सरकार के खिलाफ नारेबाजी की। इस दौरान Congress की महिला कार्यकर्ताओं की पुलिस से तीखी नोकझोंक भी देखने को मिली। इसके साथ साथ इस पूरे केस में अहम भूमिका निभाने वाले पत्रकार Ashutosh Negi को भी आज कोर्ट में सुनवाई के बाद एससी एसटी मामले में जमानत मिल गई है। दरअसल बीते 5 मार्च को एससी एसटी मामले में Ashutosh Negi को पुलिस ने पौड़ी से गिरफ्तार किया था, जिसके बाद से उन्हें छुड़ाने के लिए पूरा uttarakhand एक हो गया था। गौरतलब है कि इस साल लोकसभा चुनाव होने हैं। ऐसे में सरकार हो या विपक्ष, दोनों एक दूसरे पर चाहे कितने आरोप लगा रहे हों, लेकिन दोनों ने ही अपनी राजनीति चमकाने में कोई कसर नहीं छोड़ी है। यही वजह है कि 2 साल बीत जाने को हैं, लेकिन अब तक Ankita bhandari को इंसाफ नहीं मिल पाया। परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है, लेकिन सरकार उनकी मदद करने को तैयार नहीं। Punjab Kesari टीवी के लिए पौड़ी गढ़वाल से प्रदीप नेगी की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।